हाय एवरीवन, मैं Neel Kanwar आ गई हूँ आज आपके साथ एक और रेसिपी लेकर। ये है जो मोमोज़ के साथ खाई जाती है टमाटर की चटनी, उसकी रेसिपी। ये बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले हम टमाटर को धोकर उसके ऊपर का हिस्सा निकाल कर इसको टू भाग में डिवाइड कर लेंगे। सारे टमाटर को तीन से चार मैंने यहाँ पे टमाटर लिए। इन टमाटर को काटने के बाद हम गर्म पानी, एक बर्तन में गर्म पानी लेंगे और फिर इन टमाटर को हम उसमें डाल देंगे। ये टमाटर हम एक से दो मिनट बॉईल करेंगे और छिलका आसानी से निकलने के लिए मैं यहाँ पर इसमें नमक भी ऐड कर रही हूँ। दो मिनट तक बॉईल करने के बाद हमारे टमाटर के छिलके आसानी से निकल जाते हैं। इनको ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद मिक्सी में इन टमाटरों को छिलका, देखो इस तरीके से छिलका आसानी से निकल रहा है। छिलके को इस तरीके से पकड़ते हुए निकालेंगे और इन टमाटर को मिक्सी में डालकर इसका प्योरी बना लेंगे। और मैंने यहाँ पे देखो साबुत लाल मिर्च भी ले रखी है, इसको भी मैंने अच्छे से धोकर भिगो रखी है दो, एक दो मिनट के लिए। टमाटर को अलग अलग पीसूँगी, टमाटर को अलग और लाल मिर्च को अलग। इनको अलग अलग मैं दो भागों में दो बार पीस कर तैयार करूँगी। फिर इसमें स्वाद के अनुसार नमक भी डालना है। पीसने के बाद देखो हमारे टमाटर की प्योरी तैयार है। फिर दोनों मसाले पीसने के बाद मैं एक कढ़ाई में तेल गरम करूँगी। तेल गरम करने के बाद इसमें दो चम्मच तेल अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हो आप। फिर मैं इसमें हींग का तड़का दूँगी। आप इसमें चाहो तो जीरे का तड़का भी दे सकते हो, मैं यहाँ पे हींग ऐड कर रही हूँ। फिर लहसुन की दो से तीन कलियाँ हम पहले से ही काट के रखेंगे। बारीक बारीक पार्ट काटने के बाद हींग ब्राउन हो जाए हल्का सा, फिर उसमें हम लहसुन की ये जो तीन चार कलियाँ मैंने काट के रखी थी वो ऐड करेंगे। फिर इनको हल्का ब्राउन होने तक इसको हिलाते हुए पकने देंगे। इसके बाद मैंने जो साबुत लाल मिर्च मैंने पीस के पेस्ट बना के रखी थी, लहसुन के ब्राउन होने के बाद जो मैंने साबुत लाल मिर्च रखी थी पीस कर उसको हम इसमें ऐड करेंगे। इसको अच्छे से पकाएँगे ताकि इसमें तीखापन ना आए। तीखापन तो आएगा लेकिन किसी की जलता है ना मुंह तो वो नहीं जलेगा। तो इसको पकाना अच्छे से अच्छे से पकने के बाद मैं इसमें टमाटर की प्योरी भी ऐड करूँगी। पहले हम मिर्च को अच्छे से एक से दो मिनट तक पका लेंगे। फिर उसके बाद जो मैंने टमाटर का पेस्ट बना रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसको कम से कम दो मिनट तक पकाएंगे तो हमारी चटनी तैयार हो जाएगी। ये चटनी मोमोज़ के साथ खाएंगे तो आपको बहुत अच्छी लगेगी। एक बार ज़रूर ट्राई करें और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइए।
यदि आपको मोमोज़ की रेसिपी देखनी है तो वो आपको एंड स्क्रीन मतलब वीडियो के लास्ट में मिल जाएगी और आपको हमारे चैनल का आइकन भी दिख रहा होगा, उस पर आप क्लिक कर।
के देख सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।